हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं रीजनिंग की बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे हम कह सकते हैं काउंटिंग। काउंटिंग के आपको क्वेश्चंस यहाँ पे हम देख रहे हैं और सबसे ज़्यादा काउंटिंग में पूछा जाता है आपको ट्रायंगल के काउंट करने का। यहाँ पे हम फिगर काउंटिंग देख रहे हैं और आपको सबसे ज़्यादा मैंने क्या बोला, ट्रायंगल का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपके स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा है, उसके आंसर्स आप दिमाग में लगाओ कि क्या हो सकता है। अगर आपको एक सेकेंड से भी ज़्यादा देरी लग रही है, यानी कि आपको एग्ज़ाम में इसे बनाने में प्रॉब्लम होगी, एग्ज़ाम में आप पीछे रह जाओगे। आपको विद इन वन सेकेंड इसे बनाना है। तो अगर हम बात करें इस फिगर में कितने ट्रायंगल होगी, तो ट्वेंटी सेवन होती है। अब ये कैसे होगी वो हम अब फिर से देखेंगे इन सारे चीज़ों की कि इन इस फिगर में कितने ट्रायंगल्स होगी वो आपको यहाँ पे बताया जाएगा, उसे हम पूरे डिस्क्रिप्शन के साथ देखेंगे। तो अगर आपको किसी और भी टॉपिक के वीडियोस चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कि आपको रीजनिंग या मैथ के किस टॉपिक के वीडियोस चाहिए। इसके पहले हमने Venn diagram, analogy and similarity का वीडियो डाल दिया है। तो नेक्स्ट आप बता दो कि आपको किस टॉपिक के वीडियोस चाहिए ताकि हम वो आपके लिए अवेलेबल करा सकें। तो चलिए देखते हैं, अब हम शुरुआत करते हैं। शुरुआत जैसा कि हमने आपको बोला, आपका चैप्टर है counting of triangle. Counting of triangle जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही ज़्यादा इसमें स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है, कन्फ्यूज़न रहती है, तो हम उससे भी उन सारी कन्फ्यूजन्स को यहाँ पे क्लियर करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियोज़ अपलोड करें उसके आपको नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा जो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है, ये तो आपको लग रहा होगा कि इसे तो हम देखने के साथ ही बता सकते हैं कि इस ट्रायंगल में जो है वो कितने, इस फिगर में कितने ट्रायंगल्स होंगे। ये बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है आपको यहाँ पे, इसे विद इन अ सेकेंड हम आसानी से बना सकते हैं कि यहाँ पे थ्री ट्रायंगल्स हैं। बट ये जो है ये तो छोटा क्वेश्चन था ये। अब अगर इस तरीके का क्वेश्चन हो तो आप इसमें कैसे काउंट करोगे? तो हम क्यों नहीं इन छोटे क्वेश्चन से ही इसे काउंट करने का तरीका सीख लें। जैसे कि इस फिगर में दिख रहा है हमारा यहाँ पे इस तरीके से। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आप देख लो कि ये फिगर जो है कितने पार्ट में डिवाइड है। तो यहाँ पे हमने देखा one part and two part में डिवाइड है। अब आपको करना क्या है वो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। हमने यहाँ पे देखा वन एंड यहाँ पे देखा टू। अब हम इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो one plus two equal to three, यही आपके नंबर ऑफ ट्रायंगल होंगे। तो आप सोचेंगे ये तो हम बिना ट्रिक के ही आसानी से थ्री निकाल दिए, बट बड़े क्वेश्चंस में आपको ये सब बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। तो ये तो छोटे क्वेश्चन थे तो हमने आसानी से इसका आंसर ला दिया थ्री, जो कि आपका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो गया। इसी में अगर आपको एक दो लाइन और खींच देता है इस तरीके से, इसके बीच में मैं आपको यहाँ पे फिर से बता दे रही हूँ, आपको एक दो लाइन और खींचेगा इस तरीके से, यहाँ से ले लिया और इस तरीके से बीच से यहाँ से ले लेगा। आप पूछेगा इस फिगर में आप बताओ कि कितने ट्रायंगल्स होंगे, तो इस फिगर में कितने ट्रायंगल्स होंगे, तो हमने इसे किया one, two, three and four. अब हम इन सारे को ऐड कर लेंगे। Four, three, two and one को हमने ऐड कर लिया तो चार, तीन, सात, दो, नौ, एक, दस। तो इस फिगर में दस ट्रायंगल होंगे। वैसे ही जितने पार्ट्स में हम इसे एक सीरीज में अगर इस तरीके से बांट रहे हैं तो इसी तरीके से, अगर इस तरीके से बांटेंगे तो इसी तरीके से। तो यहाँ पे हमारे दस ट्रायंगल्स आ गए थे। उसी तरीके से इस फिगर में, ये आपको पिछले फिगर का ही है, बस यहाँ पे आपको ये आप अच्छी तरीके से सीख लो, इसलिए हमने आपको यहाँ पे ये फिगर भी डाला है। ये जो है आपको अगर पिछले फिगर की बात करें तो ये एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं पूछेगा, ये बस हम आपको समझाने के लिए ये क्वेश्चन लाए हैं, ये आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब इस फिगर में कितने ट्रायंगल होंगे, अब आप इसके आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में बता दो कि आपको समझ में आ रही है कि नहीं, आपको कितने ट्रायंगल्स होंगे यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं। अब हम इसे देखेंगे तो आपका one two three four five and six parts हो गया। अब आप इन सारे को जैसा कि हमने बोला ऐड हम कर लेंगे, one two three four five six को ऐड कर लेंगे तो छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह तीन अठारह दो बीस एक इक्कीस, इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन बन जाएगा। हमने यहाँ पे क्या कर लिया कि इसे ऐड कर लिया, तो हमने यहाँ पे ऐड किया तो यहाँ पे हमारा जो है आपका आसानी से क्या आना आ रहा है वो आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड किए वो भी आपको दिख रहा है, one part, two part, three part, four part, five part and six part. अब हम इन सारे को ऐड करेंगे तो छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह तीन अठारह दो बीस एक इक्कीस, इसके अंदर कितने ट्रायंगल्स हो जाएंगे तो इक्कीस हो जाएंगे। यहाँ पे आपके ऑप्शंस में यहाँ पे हमने इक्कीस नहीं डाला, यहाँ पे जो है आपको फिगर में एक लाइन हमने ज़्यादा डाल दिया था, हमने इसको हटा के काउंट किया था तो यहाँ पे हमारा पंद्रह ट्रायंगल्स आया था। तो इस फिगर में कितने ट्रायंगल्स हो जाएंगे तो इक्कीस ट्रायंगल्स हो जाएंगे। यहाँ पे इस फिगर में कितने ट्रायंगल्स हैं आपके तो ट्वेंटी वन ट्रायंगल्स हो जाएंगे। इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको पूछेगा। अब इसके एडवांस मेथड जैसे कि यहाँ से एक लाइन और दे दिया, यहाँ से एक लाइन और दे दिया, ये सारे चीज़ को हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, वो भी आपको जल्दी ही वीडियो मिल जाएगी काउंटिंग ऑफ ट्रायंगल के। और जैसा कि हमने आपको बोला, और आपको जो भी चीज़ों के वीडियोस चाहिए आप हमें जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, क्योंकि एग्ज़ाम जो है आपका तुरंत आने वाला है। तो यहाँ पे आपको जितना ज़्यादा टॉपिक में कन्फ्यूज़न रहेगा आपको प्रॉब्लम होगा, आपको किसी भी टॉपिक में कन्फ्यूज़न नहीं होनी चाहिए। तो आपको जिस जिस टॉपिक्स की वीडियो चाहिए रीजनिंग और मैथ में, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, तो हम उसे आपको यहाँ पे बता देंगे ताकि आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। एग्जाम आपका ग्रुप डी और NTPC बहुत ही जल्द आने वाला है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए उसके लिए। नेक्स्ट है हमारा, फिर से आपको पूछा है दिए गए त्रिभुज, दिए गए चित्र में कितने त्रिभुज हैं। अब इसके लिए एक और ट्रायंगल हमने यहाँ पे आपको आपके लिए मैं यहाँ पे एक और ट्रायंगल बना दे रही हूँ इस तरीके से। अब आप बताओ इस ट्रायंगल में कितने त्रिभुज होंगे। तो ये जो ट्रायंगल है इसे हम आसानी से काउंट कर सकते हैं। यहाँ पे One two three four and एक बड़ा वाला फाइव। इससे ज़्यादा I don't think कि इस फिगर में कोई ट्रायंगल बनेगा। तो ये तो आपका आसानी से हो जाएगा एक वाला। बट जैसे ही इसकी संख्याएँ बढ़ेगी, जैसे यहाँ पे one two and three parts हो गए, उसी तरीके से आपको और फिगर लंबा होता है। जैसे इस फिगर में आप बात करो तो one two three four, next आपका इससे और बड़ा करेगा तो फाइव भी, बट आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोर पूछता है, कभी कभी आपको ज़्यादा एक्सपेंड करेगा तो फाइव का पूछ सकता है। तो इसके लिए एक ट्रिक होती है, आप चाहो तो ट्रिक याद कर सकते हो कि अगर तीन पार्ट्स में हो, जैसा कि ये फिगर है, तो इसके अंदर थर्टीन ट्रायंगल्स होते हैं, और फोर पार्ट्स में हो तो ट्वेंटी सेवन होते हैं एंड फाइव में होते हैं तो फोर्टी एट होते हैं। तो ये तो हो गया आपको कि आप याद रखोगे, बट एट ए टाइम अगर मैं एग्ज़ाम में ये चीज़ें भूल गई, अगर मैं एग्ज़ाम में इस चीज़ों को भूल गई तो हम इसे कैसे आसानी से बना सकते हैं, because trick तो जल्दी याद नहीं होती, ये सारे नंबर्स आपको याद नहीं हो पाएंगे, तो हम इसे दूसरे तरीके से देखेंगे, जैसा कि यहाँ पे फिगर है आपका स्क्रीन पे। सबसे पहले हमने यहाँ पे जैसा कि बोला, यहाँ पे हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, वन टू एंड थ्री। अब आपको नेक्स्ट क्या करना होता है कि आप यहाँ पे एक सीरीज वन से स्टार्ट करोगे। ये जो है आपका फिगर यहाँ पे मैं छोटा कर देती हूँ ताकि यहाँ पे हमें स्पेस थोड़ा ज़्यादा मिल सके। तो यहाँ पे हमने इसे देख लिया, थ्री पार्ट्स में हमने किया है, वो आपको याद रखने हैं। अब हम यहाँ पे से वन लिख दिए, वन के बाद आपको क्या करना है कि टू ऐड कर लेने हैं। सबसे पहले टू ऐड करने हैं तो one plus two three, three के बाद फिर से नेक्स्ट बार में थ्री ऐड करने हैं तो three plus three six, next बार में हमें फोर ऐड करने हैं, सिक्स प्लस फोर टेन। ये जो है आपको ऐड करते जाना है एक सीरीज से, प्लस फाइव किया तो फिफ्टीन। तो ये आप इसे ऐड करके एक तर, एक जगह पे लिख लोगे तो हम जैसे ही इस तरीके से सीरीज से ऐड करेंगे तो हमारा आएगा one three six ten fifteen and so on, जितना आप कर सको। अब हमने यहाँ पे जैसा कि देखा था one two and three parts में आपका डिवाइड किया है, one two and three parts में डिवाइड किया है। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि इसे एक सीरीज में आप नीचे लिख दोगे three two and one, three two and one हमने लिख दिया है। अब थ्री के साथ जो है आपको जैसा कि हमने यहाँ पे बोल रखा है आपको रिवर्स से करने, थ्री पार्ट्स में है तो आप यहाँ पे थ्री लिख दो, फिर टू, फिर वन। और पीछे का हमने सीरीज बताया था यहाँ पे आपको one three six ten and fifteen. अब आपको क्या करना है, थ्री के साथ आप वन को लिख दो, टू के साथ थ्री को एंड वन के साथ सिक्स को। इससे ज़्यादा तो मेरे पास है ही नहीं। अब आप इन तीनों को ऐड कर लो तो सिक्स थ्री एंड वन का हम ऐड करेंगे तो टेन। तो बस आपको टेन के साथ नहीं छोड़ना है, उसके बाद आपको नीचे से जाना और एक छोड़ के उसको सर्कल कर लेने हैं तो थ्री एंड जो सर्कल किया हुआ नंबर है उसे हम अलग से लिख, लिख लेंगे तो टेन प्लस थ्री आपका हो गया थर्टीन, तो थर्टीन आपका आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए।
तो ये तो हमारे पास थे। अब अगर आपके पास फोर हो, ये तो आपके थ्री के लिए हमने बता दिया। अब जैसा कि इस फिगर में आपके पास फोर है, अब अगर फोर रहेगा तब हम क्या करेंगे? ये भी आपका एक सवाल है कि अगर फोर रहेगा तब हम क्या करेंगे। तो हमने आपको एक सीरीज बताई क्या, one three six ten and fifteen की। अब हम इसे जैसा कि हमने बोला फोर पार्ट्स में है तो इसे रिवर्स में डाल देंगे, four three two and one. Four के साथ हम वन लिख देंगे, थ्री के साथ थ्री लिख देंगे, टू के साथ हम सिक्स लिख देंगे, वन के साथ लिख देंगे टेन। अब जैसा कि हमने आपको बोला आप इसे ऐड कर लो, दस छः सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस एक आपका क्या आ जाएगा, तो हम इसे ऐड करेंगे तो उन्नीस सोलह, दस छः सोलह, सोलह तीन उन्नीस, एक बीस आ गया। तो आपको यहाँ पे ऐड करके आ गया ट्वेंटी। अब जैसा कि हमने आपको बोला एक एक छोड़ के डालो, एक छोड़ के सर्कल किया और एक और छोड़ के सर्कल कर दिया, इस तरीके से हमने इसे सर्कल कर दिया। तो छः प्लस एक सात, तो ट्वेंटी प्लस सेवन आपका क्या आ गया, तो ट्वेंटी सेवन। तो इस फिगर का हमारा आंसर क्या हो जाएगा, तो ट्वेंटी सेवन यानी ऑप्शन नंबर डी। आप इसी तरीके से पाँच नंबर के भी यहाँ पे देख सकते हो जो कि आपका फोर्टी एट आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Then bye and thanks for watching this video.